हेलो एंड welcome. पुराने लेक्चर में हमने जाना था होम टैब के बारे में। इस लेक्चर में हम देखेंगे insert tab, page layout tab, references tab, mailing tab, review tab और व्यू टैब के बारे में। जैसा कि आपने देखा था, होम टैब के नीचे होते हैं ग्रुप्स। इसी तरह इंसर्ट टैब में भी अपने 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 ग्रुप्स है और हर एक टैब के साथ अपना अपना ग्रुप होता है, अपने ग्रुप्स होते हैं। तो हर एक टैब के अंदर बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं, ये है ना ग्रुप्स। ओके, अब हम देखेंगे इंसर्ट टैब को। सबसे पहले इंसर्ट टैब जब ओपन करते हैं एम एस वर्ड में तो आपके सामने ऐसा लेआउट आता है, ऐसा सामने आता है जिसमें आप अगर पेजेस पे जाना चाहते हो तो क्या कर सकते हो। देखो, पेजेस के अंदर आप कवर पेज को डिजाइन दे सकते हो, कवर पेज बना सकते हो, क्योंकि आप एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट्स के साथ आ, खेलते हो, लिखते हो, एडिट करते हो, इमेज डालते हो, कुछ भी करते हो डॉक्यूमेंट्स के साथ। तो आपने डॉक्यूमेंट बनाया, 10 15 20 पेजेस बनाए, फिर एक बुक का कवर होता है ना, उसी तरह उसी तरह वो सारे डॉक्यूमेंट्स का कवर पेज आप बना सकते हो, जिस तरह बुक का कवर होता है। अच्छा, अगर आपको ब्लैंक पेज चाहिए तो आप पेजेस के अंदर ब्लैंक पेज पे क्लिक कर सकते हो। वैसे आप बोलोगे सर हमारे सामने तो ब्लैंक पेज होता ही है, हम तो उस पे लिखते हैं, तो हमें ब्लैंक पेज से क्या मिलेगा? ब्लैंक पेज से आपको और बहुत सारे पेजेस मिलेंगे। ऐसे नॉर्मली आपको एक पेज मिलता है, आप लिखते हो, पूरा लिखते हो, फिर लिखते हो, उसके बाद आपको सेकंड पेज मिलता है। ब्लैंक पेजेस से आप मल्टीपल पेजेस, पचास पेजेस डाल सकते हो, ठीक है, एट अ टाइम पहले ही पहले ही ब्लैंक पेजेस आप डाल सकते हो। अच्छा, पेज ब्रेक का मतलब क्या है? पेज ब्रेक का मतलब है अगर आप एक पेज पे लिख रहे हो, लिख रहे हो, लिख रहे हो और आप यहां पे ब्रेक करना चाहते हो और नेक्स्ट पेज पे लिखना चाहते हो, यहां से यहां तक खाली जगह रखना चाहते हो, तो आप डायरेक्टली यहां पे पेज ब्रेक डालिए तो यहां पे यहां तक ही लिखा जाएगा, फिर आप नेक्स्ट पेज पे लिख सकते हो। एक पेज पे से दूसरे पेज में जाने के लिए पेज ब्रेक भी इस्तेमाल हो सकता है। पेज ब्रेक का मतलब आप इस पेज को ब्रेक कर रहे हो और सेकंड पेज पे लिखना स्टार्ट कर रहे हो। पहले पेज पे आ, आप आधा ही लिखो, जितना आपकी मर्जी।
टेबल्स क्या करते हैं, टेबल्स जो ग्रुप है उसके अंदर आइकॉन सिर्फ एक ही है, वो है टेबल। टेबल्स के अंदर क्या है, आपके सामने टेबल्स आते हैं, आपके सामने टेबल्स आते हैं, आपके सामने एक पेज है ना, तो जब आपने इंसर्ट टैब में जाके टेबल्स में जाके टेबल्स को क्लिक किया तो आपके सामने अलग-अलग टेबल्स आते हैं। इस डिज़ाइन के, इस डिज़ाइन का टेबल आता है, अलग-अलग अलग-अलग डिज़ाइंस के अलग-अलग डिज़ाइन के टेबल आते हैं। इसी तरह जब आप एक डॉक्यूमेंट के साथ आप काम कर रहे हो और आप इंसर्ट टैब में जा, एमएस वर्ड की बात कर रहे हैं ना, एमएस वर्ड विंडो है आपके सामने, ऊपर है इंसर्ट टैब, इंसर्ट टैब आपने खोला, आपके सामने ये ग्रुप्स आएंगे। तो आप इनके अंदर इलस्ट्रेशंस में अगर जाते हो तो क्या करते हो, इलस्ट्रेशंस में आप पिक्चर को इंट्रोड्यूस कर सकते हो आप, मगर वो पिक्चर आपकी गैलरी में होनी चाहिए। अगर वो पिक्चर आपकी गैलरी में है तो आप कर सकते हो। इलस्ट्रेशंस जो ये ग्रुप्स है, इलस्ट्रेशंस में जाके, इलस्ट्रेशन ग्रुप में जाके आप क्या कर सकते हो, पिक्चर को इंसर्ट करते हो। अच्छा, इसी तरह क्लिप आर्ट कर सकते हो आप। आप जब क्लिक, क्लिक आ, सॉरी, आप जब क्लिप आर्ट दबाओगे तो आपके सामने एक अलग तरह की विंडो खुलेगी जिसमें अलग-अलग टाइप के आर्ट्स होंगे, अलग-अलग टाइप के पिक्चर्स होंगे। वो आपकी गैलरी के नहीं हो सकते, वो एमएस वर्ड के अंदर के होते हैं, वो भी आप यूज, यूज कर सकते हो। पिक्चर मतलब गैलरी आपकी आएगी आपके वर्ड के ऊपर। आप वर्ड में कुछ लिख रहे हो, यहां पे आप कोई शक्ल डालना चाहते हो, गैलरी की अपना फोटो डालना चाहते हो तो आप पिक्चर से डाल सकते हो। यहां पे आप कोई दूसरा फोटो डालना चाहते हो तो आप क्लिक आ, क्लिप आर्ट पे आ, क्लिक करो और आपको बहुत सारे आर्ट्स मिलेंगे, आप उनमें से कोई यूज करो। आप शेप्स, अलग-अलग शेप्स डाल सकते हो पेज पे। पेज है, आप शेप डाल सकते हो, ऐसे आप डाल सकते हो पेंटागन का शेप, ऐसे आप स्क्वायर का सॉरी सर्कल का शेप डाल, डाल सकते हो, स्क्वायर का, रेक्टेंगल शेप, कोई भी हेक्सागन शेप डाल सकते हो। ओके, स्मार्ट आर्ट क्या होता है? स्मार्ट आर्ट बहुत खास है। स्मार्ट आर्ट में क्या आप करते हो, आप फॉर एग्जांपल जब स्मार्ट आर्ट क्लिक करते हो तो आपके सामने बहुत सारे आर्ट्स आते हैं, ऐसे सर्कल्स आते हैं, वो ये कुछ भी आ सकता है। मान लो आपने स्मार्ट आर्ट को दबा दिया और आप, आपने इस वाले, इस वाले आइकन को क्लिक किया, तो फिर आपका क्या होगा, आप स्मार्ट आर्ट में पिक्चर भी इंट्रोड्यूस कर सकते हो। स्मार्ट आर्ट में आप पिक्चर भी इंट्रोड्यूस कर सकते हो। आपके सामने पिक्चर है आपका, आपकी बीवी का, आपके बच्चों का, आपके माँ बाप का, किसी का भी, तो आप स्मार्ट आर्ट में ऐसे बहुत सारे सर्कल्स ला सकते हो, है ना। फिर एक एक स्मार्ट आर्ट के अंदर आप पिक्चर को डाल सकते हो। इसमें भी पिक्चर, बीवी का फोटो, अपना फोटो, ठीक है ना, ओके, जो भी आप करना चाहते हो।
और उसके बाद है चार्ट। चार्ट पे क्लिक करके आपके सामने पाई चार्ट चढ़ सकता है, पाई चार्ट आएगा, बार चार्ट आएगा, लाइन चार्ट आएगा। भाई पाई चार्ट पता है ना, पाई चार्ट पढ़ा होगा आपने, पाई चार्ट आएगा, इसी तरह लाइन चार्ट आएगा, ठीक है ना, इसी तरह बार चार्ट्स आएंगे, बार चार्ट्स आएंगे। तो वो चार्ट्स भी अगर आप अपने डॉक्यूमेंट के ऊपर डालना चाहते हो, होते हैं ना एक बुक के ऊपर होते हैं ना, आप इसकी वजह से एक बुक बना सकते हो, एक मैगजीन बना सकते हो, एक, अ, मतलब एक अखबार बना सकते हो, पेपर बना सकते हो, न्यूज़पेपर चार्ट। इसी तरह स्क्रीनशॉट, फॉर एग्जांपल आप इस पेज के ऊपर स्क्रीनशॉट, इंसर्ट टैब हम पढ़ रहे हैं, मतलब ये चीजें आप इंसर्ट करते हो, पिक्चर इंसर्ट करते हो, क्लिप आप इंसर्ट करो, शेप्स इंसर्ट कर सकते हो, स्मार्ट आर्ट में पिक्चर भी इंसर्ट कर सकते हो, चार्ट्स इंसर्ट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट इंसर्ट कर सकते हो। इन सबको बोलते हैं इलस्ट्रेशंस। फॉर एग्जाम्पल आपने, आपने चलो आपके सामने एमएस वर्ड है, आपने किसी भी चीज का स्क्रीनशॉट लिया, आप वापस गए विंडो पे, किसी दूसरे विंडो पे गए, डायरेक्टली डेस्कटॉप पे गए और आपने स्क्रीनशॉट उठाया, वो स्क्रीनशॉट का फोटो आप अपने पेज पे डाल सकते हो जिस एमएस वर्ड में आप डॉक्यूमेंट के ऊपर काम करते हो। उसके बाद है लिंक्स। लिंक्स का मतलब आप हाइकर, हाइपर लिंक इंसर्ट कर सकते हो। भाई आपने कवर पेज को इंसर्ट किया, कवर डाला, ब्लैंक पेज दूसरा इंसर्ट किया, एक ब्लैंक पेज, बहुत सारे पेज को आपने ब्रेक करके ब्रेक किया ताकि दूसरे पेज पे आप इंसर्ट हो जाओ, ठीक है ना। हाइपर लिंक को आप इंसर्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपने, आपका पेज है, आप लिख रहे हो, लिख रहे हो, लिख रहे हो, और आप चाहते हो कि बस इतना ही लिखे, इसके बाद ये बच्चे डायरेक्टली वेबसाइट पे जाए, इंटरनेट पे जाए, इस पेज को देखने के बाद वो डायरेक्टली इंटरनेट पे जाए, तो आप यहां पे, आप यहां पे एड्रेस डाल सकते हो इंटरनेट का। हाइपर लिंक का मतलब जो, जो वो लिंक जो एक पेज से इंटरनेट की तरफ ले जाए। मान लो, मान लो आपके सामने कोई बुक है, पीडीएफ है, आप उसको हर एक वर्ड को ओपन थोड़ी कर सकते हो, नहीं, जो वर्ड ग्रीन से होगा, खासकर ग्रीन से होगा खासकर, उस पे जब आप क्लिक करते हो तो आपको लेता है। जैसे विकिपीडिया, विकिपीडिया जब आप खोलते हो तो बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, आप हर एक वर्ड पे क्लिक नहीं कर सकते। कोई वर्ड होता है अक्सर ग्रीन शक्ल का होता है, आप उस पे दबा, दबा के उस वर्ड के बारे में जानकारी ले सकते हो। अपने एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट के ऊपर भी आप ये हाइपर लिंक्स को इंट्रोड्यूस कर सकते हो ताकि कोई भी आपका वो डॉक्यूमेंट पढ़े तो वो एक लिंक से डायरेक्टली जा सकता है इंटरनेट पे। इसी तरह बुक मार्क्स, बुक मार्क्स मतलब आप अपने इस पे बुक मार्क डाल सकते हो, आप किसी भी जगह पे मार्क डाल सकते हो। भाई बुक को मार्क करना, बुक को मार्क करना, मार्क डाल सकते हो कि ये वाला है, ये सेंटेंस है, ये बहुत जरूरी है आपके लिए, तो आप मार्क कर सकते हो।
क्रॉस रेफरेंस ये बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत जबरदस्त है। देखो क्रॉस रेफरेंस का मतलब क्या होता है, आपने फॉर एग्जाम्पल इंसर्ट किया कुछ भी, <clears throat> आपने इंसर्ट किया कुछ भी, फॉर एग्जांपल आपने मान लो टैब्स इंसर्ट किया, आपने ये टैब डाला, ये टैब डाला, या कुछ भी इंसर्ट किया, इंसर्ट किया आपने कुछ भी, हाइपरलिंक आपने डाल लिया, इंसर्ट किया आपने कुछ, कुछ भी, आपने फोटो को इंसर्ट किया, चलो मानते हैं पिक्चर आपने इंसर्ट किया, ठीक है ना। तो जब आप कोई भी चीज इंसर्ट करते हो तो आप फॉर एग्जांपल जब आपने पिक्चर इंसर्ट किया तो आपने सबसे पहले लिखा पिक्चर वन, पिक्चर टू, कंटेंट्स में लिखा पिक्चर थ्री, कंटेंट्स में लिख रहे हो आप, पहले ही लिख रहे हो आप, आपके पिक्चर अंदर बुक में बैठे हुए हैं, ये बुक है 2000 पेजेस की, आपको नहीं पता ये पिक्चर, तो आप कंटेंट्स में लिखोगे। क्रॉस रेफरेंस से क्या होता है, आप रीच करते हो डायरेक्टली, लिखा है। अगर फिर आपने पिक्चर वन पे क्लिक किया तो आप डॉक्यूमेंट पे पिक्चर वन पे आ जाओगे, पिक्चर टू पे क्लिक किया पहले पेज पे ही तो आप 500 पेज पे आ जाओगे और पिक्चर टू क्लिक हो जाएगी, आपके सामने पिक्चर टू आएगा। क्रॉस रेफरेंस का मतलब होता है जहां पे आप डायरेक्टली रीच कर सकते हो। आपने क्लिक किया उस पार्ट पे, आप सारी रेफरेंसेस एक जगह लिखोगे, आपने उस पे क्लिक किया तो आपको वो डायरेक्टली ले जाएगा, चाहे वो, चाहे वो 500 वाले पेज पे हो, चाहे वो 1000 वाले पेज पे हो। इसी तरह ये तो लिंक्स था। इसी तरह है एक जिसका है हेडर एंड फुटर। अच्छा, ये हेडर एंड फुटर, ये लिंक्स, ये इलस्ट्रेशन, ये क्या है सब भाई? ये इंसर्ट टैब के अंदर अपने अपने ग्रुप्स है, जैसे हमने होम टैब में देखा था। <clears throat> अब हेडर और फुटर क्या होता है? <clears throat> अगर ये आपका एक डॉक्यूमेंट है, डी डॉक्यूमेंट वन, इसके ऊपर आप हेडिंग लिखते हो कुछ, वो लाइन के ऊपर ही आप नॉर्मली लिखते हो और उसको बोलते हैं हेडर। लाइन के नीचे आप नॉर्मली लिखते हो फुटर। फुटर डॉक्यूमेंट के नीचे, पेज के नीचे होता है, हेडर पेज के ऊपर होता है। एक पेज के ऊपर हेडर होता है, एक पेज के नीचे फुटर होता है। आप लिखना चाहते हो ऊपर टाइटल तो हेडर में आएगा। आप नीचे लिखना चाहते हो कि ये किसने प्रिंट किया, ये किसने डॉक्यूमेंट बनाया, कि कौन सा कि, कि इस बारे में लिखोगे पेज के बारे में, वो फिर फुटर में लिख सकते हो आप। कोई भी चीज़ आप लिख सकते हो, ये आपकी अपनी मर्जी है भाई मेरे। आपको कल बैठना है, ऑफिसर बन के आपको कल बैठना है, आप कुछ भी डालो नीचे आपकी मर्जी के हिसाब से, आपके डिपार्टमेंट के हिसाब से। अच्छा, हेडर और फुटर में पेज नंबर भी आएगा। पेज नंबर मतलब आपने एक डॉक्यूमेंट बनाया और आपने ठीक है बनाया पेज, तो आप पेज नंबर डाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपका डॉक्यूमेंट है आपकी एक बुक बन रही है हज़ार पेजेस की, हज़ार पेजेस की। आप नंबर डालना भूल गए, नंबर डालना आप भूल गए, तो आप क्या करोगे, आप पेज नंबर डालोगे वन, आप जो ही आप पेज नंबर पे क्लिक करोगे तो आपके हजार के हजार पे नंबरिंग आ जाएगी, वन पेज टू, आपकी फिर अपनी मर्जी, टॉप पे रखना चाहते हो पेज के टॉप पे। भाई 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 इस बात को समझो, इस बात यार क्या हो गया, इस बात को समझो मेरे भाई, ये आपका एक पेज है, ये दूसरा पेज है। पेज नंबर आप तीन वालों को डाल सकते हो, आप टॉप पे डाल सकते हो, आपकी मर्जी, one page, two page, three page. आप बॉटम पे डाल सकते हो, आपकी मर्जी, one page, bottom of page पे टू पेज, थ्री पेज। मान लो ये तीन पेजेस का पूरा बुक है, बुकलेट है, डॉक्यूमेंट है। आप मार्जिन पे डाल सकते हो, आपकी अपनी मार्जिन, आप यहां पे डाल सकते हो वन टू थ्री, आपकी मर्जी, मार्जिन पे डाल सकते हो, मार्जिन के इधर डाल सकते हो। तो पेज नंबरिंग आप दे सकते हो अपने पीडीएफ पे जो आप बना रहे हो, अपने डॉक्यूमेंट पे जो आप बना रहे हो, अपने मैगजीन पे, अपनी बुकलेट पे, अपने न्यूज़पेपर पे, जहां पे भी आप बना रहे हो कुछ भी। हेडर मतलब एक पेज का हेड और एक ही पेज का फुट। हेडर मतलब पेज का हेड, पेज का फुट। टेक्स्ट, टेक्स्ट में क्या होगा, टेक्स्ट में आप बॉक्स कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आप कुछ लिखना चाहते हो अपने डॉक्यूमेंट पे और आप चाहते हो यहां पे कुछ लिखूं लेकिन डिजाइनेड बॉक्स में, ये खास है, ये खास है, बच्चों को ये दिमाग में आना चाहिए। तो आप डिजाइनिंग दे के, फूल बना के, ठीक है ना, दरख्त बना के एंड एंड में कुछ भी आप टेक्स्ट बॉक्स, इसको बोलते हैं टेक्स्ट बॉक्स, अलग अलग डिजाइन आ जाएंगे। देखो बहुत सारी चीज़ें हैं जो इंसर्ट टैब में है, दूसरे टैब में आपको मिलेंगे। फिर फर्क क्या है सर, क्यों ओवरलैप होता है? आपको ज़्यादा टूल्स मिलते हैं, एक जगह आपको कमांड्स कम मिलेंगे, दूसरी जगह आपका मेन्यू बढ़ जाएगा, दूसरी जगह आपको ज़्यादा कमांड्स मिलेंगे, एक जगह आपको थोड़े से रेस्ट्रिक्ट मिलेगा, दूसरी जगह आपको और वेरिएशंस मिल रहे हैं, ठीक है। टेक्स्ट बॉक्स मतलब आप इस बॉक्स के अंदर कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। क्विक पार्ट्स, क्विक पार्ट्स मतलब अगर आप टेक्स्ट में जाते हो, टेक्स्ट ग्रुप में इंसर्ट टैब के अंदर, तो फिर आप वहां पे क्विक पार्ट्स पे अगर आप जाते हो तो आपके सामने फार्मूलाज आएंगे, आपके सामने ऑथर्स आएंगे। आप क्या ऑथर लिखना चाहते हो, फार्मूला लिखना चाहते हो, एक पेज के ऊपर आप फार्मूला लिखना चाहते हो, एक पेज के ऊपर आप ऑथर का नाम लिखना चाहते हो, एक पेज के ऊपर आप ओनर का नाम लिखना चाहते हो, कुछ भी डिजाइन में आ जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, टेक्स्ट ग्रुप में और क्या है, वर्ड आर्ट भी है। वर्ड आर्ट मतलब आप खूबसूरत अंदाज में वर्ड्स डाल सकते हो। आप लिख रहे हो और आप चाहते हो इस एरिया में खूबसूरत वर्ड्स लगे और वो खूबसूरत वर्ड्स आप डाल सकते हो डिजाइनिंग में। ड्रॉप कैप, अब ड्रॉप कैप यहां पे मैंने लिखा है अपना नाम आफाक। ड्रॉप कैप ऐसे होता है ए ए एफ ए क्यू, लेकिन ड्रॉप कैप का फुल फॉर्म है dropped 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 capital, dropped capital है इसका फुल नाम। मतलब ये जो कैपिटल आपने पहले लिखा है इसको आपने ड्रॉप किया, ड्रॉप मतलब इसको आपने ड्रॉप किया बिलो ये पहली लाइन। आफाक रखना चाहते हो, फिर आप लिख, लिखना चाहते हो हमीद, तो आप यहां पे लिखोगे हमीद, एग्जाम्पल दे रहा हूं, ठीक है ना। इसी तरह राथर आप लिखोगे, राथर। अब मकसद की बात यह है कि ए जो है ना, ए बहुत बड़ा होता है ड्रॉप कैप में, लेकिन ड्रॉप्ड कैपिटल, ये जो कैपिटल है वो ड्रॉप होता है, पहली लाइन से नीचे वो ड्रॉप होता है। अरे भाई यहां पे लिखा है, यहां पे लिखा है, यहां पे लिखा है, हाँ यही मैं ढूंढ रहा था, कहीं तो लिखा था। देखो आपने ड्रॉप्ड कैपिटल डी बड़ा लिखा, फिर R O P P D और C A P I T L. देखो आपने पहली लाइन से नीचे इस पहले कैपिटल को ड्रॉप किया। अरे भाई आपने फॉर एग्जाम्पल इंसर्ट लिखा, I N S E R T insert tab, ये पहला आपने ड्रॉप किया पहली लाइन से नीचे, नीचे इस कैपिटल को ड्रॉप किया आपने, drop capital, drop cap, drop capital letter, और ये पहली लेटर होती है, कैपिटल लेटर पहली होती है। इसी तरह टेक्स्ट के अंदर डेट और टाइम भी आप कर सकते हो, क्या डॉक्यूमेंट के ऊपर लिखना चाहते हो, ये डॉक्यूमेंट के ऊपर आप इंसर्ट कर रहे हो। इंसर्ट हमेशा दिमाग में रखो। ऑब्जेक्ट फ्रॉम नेक्स्ट सॉफ्टवेयर, हाँ ये बहुत इंटरेस्टिंग है। आप चाहते हो कोई चीज़ है, आप चाहते हो कि मैं कोई डिज़ाइन दूसरे सॉफ्टवेयर में बनाऊं, आर्ट में, ये वर्ड में ना बनाऊं। आप चाहते हो, आप चाहते हो दूसरे पिक्स आर्ट में बनाओ, पिक्स आर्ट में बनाओ, कोई शक्ल में दूसरे सॉफ्टवेयर में बनाओ। फॉर एग्जांपल दूसरे सॉफ्टवेयर ने मैं आपने कोई ज़बरदस्त शक्ल बनाई, वो आपको लगता है वो टूल्स इस एम एस वर्ड में नहीं है, आपको लगता है एम एस वर्ड में वो टूल्स नहीं है, वो टूल्स की वजह से आपने दूसरे सॉफ्टवेयर में बनाया, और वो वाला जो दूसरे सॉफ्टवेयर में जो ऑब्जेक्ट आपने बनाया उस ऑब्जेक्ट को आप ला सकते हो इंसर्ट टैब के, इंसर्ट टैब के टेक्स्ट के ऑब्जेक्ट के अंदर आप उस ऑब्जेक्ट को ला सकते हो। ऑब्जेक्ट का मतलब फ्रॉम नेक्स्ट सॉफ्टवेयर, आप ऑब्जेक्ट पे क्लिक करोगे, आप किसी दूसरे सॉफ्टवेयर में जा सकते हो, वहां से आप कोई भी सामान बना के लाओ और इंसर्ट टैब में आप इंसर्ट करो टेक्स्ट के अंदर ऑब्जेक्ट में, ठीक है। सिंबल्स मतलब, सिंबल्स मतलब आपके बहुत सारे सिंबल्स होते हैं, एक्स्ट्रा सिंबल्स जो आपके कीबोर्ड के ऊपर नहीं है, बहुत सारे एक्स्ट्रा सिंबल्स होते हैं, वो आप इन, इंसर्ट कर सकते हो। इक्वेशंस मतलब फार्मूलाज वार्मूलाज को भी आप अपने पेज के ऊपर इंसर्ट कर सकते हो। पेज लेआउट, देखो मेरे भाई पेज लेआउट क्या होता है, आपका सामने जो पेज है उसका शक्ल क्या होगी, क्या पैराग्राफ की शक्ल होगी, कितना दूर होगा एक पैराग्राफ दूसरे पैराग्राफ से, मार्जिन से, मार्जिन से, मार्जिन से कितना दूर लिखोगे आप, लेफ्ट मार्जिन से राइट मार्जिन से कितना लिखोगे दूर आप, ठीक है ना। <clears throat> इमेज डालना चाहते हो तो कित कहाँ पे डालोगे इमेज, कहाँ पे, अच्छा इमेज टेक्स्ट के ऊपर डालोगे कि टेक्स्ट से पहले डालोगे, ठीक है ना। अच्छा लैंडस्केप लेआउट रखना चाहते हो कि पोर्ट्रेट लेआउट रखना चाहते हो, ये ये सारी कलर क्या रखना चाहते हो, फॉन्ट क्या रखना, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। देखो रोटेट करना चाहते हो क्या, कर्व में रखना चाहते हो क्या, यहाँ पे मैंने सारी बातें बोली। हाँ, अब पेज लेआउट टैब, ये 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 दो बातें, ये दो बातें, ये दो बातें इसके अंदर है, ये दो बातें आती हैं टेक्स्ट के अंदर। पेज लेआउट टैब, जैसे ये वाला हाइफेंशन इसके अंदर आता है, ठीक है। <clears throat> पेज लेआउट टैब जो <coughs> पेज लेआउट टैब जो है उसके अंदर जो ये आपके ये ग्रुप्स आते हैं, थीम में क्या है, आप थीम डाल सकते हो। थीम जब आप क्लिक करोगे तो आपका टेक्स्ट भी, आपके सामने पेज है ना, आपका टेक्स्ट भी और कलर आप पेज भी चेंज होगा। जिस पेज का बैकग्राउंड, मतलब जिस पेज के ऊपर आप काम कर रहे हो उसका कलर होगा और टेक्स्ट भी, टेक्स्ट भी बड़ा छोटा हो सकता है। तो अगर आप थीम पे जाते हो आपका टेक्स्ट भी शेप में आएगा और आपका कलर, जो पेज का कलर है वो भी शेप में आ जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, ये किस ग्रुप के अंदर है, ये किस टैब के अंदर है, पेज लेआउट टैब के अंदर। कौन से ग्रुप के अंदर, थीम्स ग्रुप के अंदर। क्या क्या है थीम ग्रुप के अंदर, एक तो थीम्स ही है खुद ही, कलर्स है और फॉन्ट है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। Page setup, page setup group के अंदर क्या क्या कमांड है, आएगा सवाल तो आपको बताना ये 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 ये। पेज बैकग्राउंड ग्रुप के अंदर क्या क्या कमांड है, या उसके अंदर क्या क्या एंटिटी है, या उसके अंदर क्या क्या एलिमेंट है, कुछ भी आ सकता है, लेकिन पेज बैकग्राउंड ग्रुप ही आएगा और उसके अंदर क्या क्या है आपकी मर्जी, बताना है, याद रखना है। थीम्स जो है वो मैंने आपको बोला टेक्स्ट और कलर भी। फिर कलर, अगर आप कलर ही सिर्फ चेंज करना चाहते हो, टेक्स्ट नहीं, बैकग्राउंड कलर ही चेंज करना चाहते हो, टेक्स्ट नहीं, तो आप कलर दबाओ। अगर आप सिर्फ टेक्स्ट को ही शेप देना चाहते हो, कोई अलग शेप देना चाहते हो, सिर्फ टेक्स्ट को चेंज करना चाहते हो, पीछे पेज का कलर सेम होना चाहिए, तो आप फॉन्ट पे दबाओ, ठीक है ना। आप पेज का लेआउट दिखा रहे हो, आप दिखा रहे हो शक्ल लेआउट, ये पेज लेआउट टैब दिमाग में रखो। लेआउट मतलब कैसी शक्ल है आपकी पेज की, इसको दिमाग में रखो। पेज सेटअप मतलब आप मार्जिन दे सकते हो, कितना देना चाहते हो। मार्जिन मतलब पता है ना भाई, ये साइड में मार्जिन होता है ना, ओके, बीच में लिखोगे आप, ये वाला मार्जिन है। ओरिएंटेशन देना चाहते हो, क्या पोर्ट्रेट में लिखोगे या लैंडस्केप में लिखोगे? पोर्ट्रेट मतलब वर्टिकल में पेज लेना, लैंडस्केप मतलब हॉरिजॉन्टल में पेज रखना। कौन सा साइज आपके पेज का होना चाहिए, ए फोर साइज होना चाहिए, ए थ्री साइज होना चाहिए। कॉलम्स ब्रेक, ये इंटरेस्टिंग है, पेज सेटअप में कॉलम्स ब्रेक। आप फॉर एग्जांपल अगर जैसे आपने बुक देखी हुई ना एनसीईआरटी, वो ऐसे लाइन पूरी नहीं लिखती। एनसीईआरटी जब होती है कहीं और जो बुक होती है तो ऐसे लाइंस होते हैं, ये लाइंस होते हैं, फिर या ये वाले लाइंस होते हैं। पहले आप ये लाइंस पढ़ते हो, फिर ऐसे एक बुक में होता है ना ऐसे, तो कॉलम्स ब्रेक देखो ना, यहां पे भी आपने ये लाइंस और ये लाइंस, शक्ल से आपको पता चलेगा। सॉरी कॉलम्स ब्रेक नहीं, कॉलम्स, कॉलम्स डायरेक्टली। अगर आप चाहते हो अलग अलग कॉलम्स में जाना, ये ब्रेक करना एक अपने पेज को कॉलम्स में, तो आप कॉलम्स में कर सकते हो, ठीक है। अब आप चाहते हो, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, कॉलम्स आपने देखा पेज सेटअप के अंदर कॉलम डाला, तो आप पहले इसको लिखोगे, इसको लिखोगे कॉलम, यहां पे आप लिखोगे, ठीक है, यहां पे, यहां, फिर यहां पे।
लेकिन ब्रेक क्या होता है? ब्रेक होता है अगर आप यहां तक ही चाहते हो लिखना, नहीं तो आपको पूरा लिखना पड़ेगा, फिर यहां पे आना पड़ेगा। लेकिन अगर आप ब्रेक करते हो, पेज सेटअप के अंदर अगर आप ब्रेक करते हो तो क्या होगा, आप यहां पे ब्रेक करना चाहते हो तो बस ये खाली जगह रहेगी। आप यहां पे पिक्चर, अपना फोटो डालो, कुछ और डालो, फिगर लिखो, कुछ भी लिखो, टेबल लिखो, कुछ भी लिखो, लेकिन आप यहां पे ब्रेक करोगे और फिर यहां पे जाओगे तो कॉलम में आपका कॉलम तो बनेगा और नॉर्मली आप कॉलम पे काम करोगे, लेकिन ब्रेक दबाओगे तो आप कॉलम से यहां पे इस कॉलम में जा सकते हो। तो पूरा पहला कॉलम लिखने की जरूरत नहीं अगर आप ब्रेक दबाते हो। लाइन नंबर, लाइन नंबर मतलब आप, आप दो कॉलम्स में लाइनिंग भी दे सकते हो। ये one two three four five six seven eight, भाई आपने कुछ लिखा, चाहे कॉलम्स में लिखा या सीधे लिखा। आप चाहते हो line, line by line numbering देना, एक एक लाइन को नंबरिंग देना, तो आप जो ही लाइन नंबर दबाओगे तो जितनी भी लाइनें आपने लिखी है उनके ऊपर नंबरिंग, नंबरिंग, नंबरिंग चढ़ेगी। उसके बाद है हाइफिनेशन। हाइफिनेशन का मतलब होता है हाइफन डालना। मतलब कि होता है फॉर एग्जांपल ये डैश डालना। फॉर एग्जांपल आप लिखते हो ओरिएंटेशन, ओरियन, फिर आप डैश डालते हो डैश टेशन, क्योंकि जगह नहीं है। तो हाइफिनेशन अगर आप अपने टेक्स्ट के ऊपर हाइफिनेशन लास्ट में डालना चाहते हो तो वो आप, वो आप, वो आप पेज सेटअप ग्रुप के हाइफिनेशन आइकन में डाल सकते हो। पेज बैकग्राउंड, बैकग्राउंड पेज कैसा होना चाहिए, देखो भाई वाटर मार्क आप डाल सकते हो। जैसे मैं आपको कोई डॉक्यूमेंट दूंगा, फिर बीच में लिखूंगा JK study for civil service, diagonal में। इसके अंदर वर्टिकल भी डाल सकता हूँ, हॉरिजॉन्टल भी डाल सकता हूँ, ऊपर भी डाल सकता हूँ, नीचे भी डाल सकता हूँ, लेकिन ज़्यादातर डायगोनल्स में डाला जाता है ना। आपने देखे होंगे बहुत सारे कोचिंग सेंटर्स के मटेरियल, बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स के मटेरियल। तो JK study for civil service water mark है, ये पेज बैकग्राउंड में ही लिया जाता है, ये आपके, आ, ये, ये बैकग्राउंड में ही डाला जाता है, क्योंकि आपके टेक्स्ट के ऊपर नहीं डाला जा सकता। पेज बैकग्राउंड, बैकग्राउंड में रखा जाता है पेज के, ठीक है ना। इसके ऊपर आप टेक्स्ट अच्छी तरह देख सकते हो। उसके बाद पेज कलर, आप पेज का कलर चेंज कर सकते हो, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे ज़्यादा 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 वेरिएशंस आएंगे, ज़्यादा आपको कमांड्स आ जाएंगे, जहाँ पे आप ज़्यादा मतलब लिस्ट आ जाएगा बड़ा। पेज बॉर्डर, आप बॉर्डर दे सकते हो पेज को, अलग-अलग बॉर्डर दे सकते हो, क्या इस तरह का बॉर्डर देना है पेज को, इस तरह का बॉर्डर देना है, भाई बॉर्डरिंग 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 बाहर से। इसी तरह पैराग्राफ, आप पैराग्राफ इंडेंट कर सकते हो, आप पैराग्राफ इंडेंट टू लेफ्ट कर सकते हो। अगर आप पैराग्राफ इंडेंट टू लेफ्ट कर रहे हो तो आप मार्जिन लेफ्ट में ज्यादा डाल रहे हो, तो ऐसे ऐसे जा रहे हो आप। अगर आप इंडेंट टू इंडेंट राइट करना चाहते हो, राइट पे क्लिक करना चाहते हो, तो आप राइट, तो आप, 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 आप राइट पे क्लिक करके आप मार्जिन यहां पे बहुत ज्यादा डालोगे, ठीक है। अच्छा, मतलब राइट से आप मार्जिन डाल रहे हो, राइट से आप ऐसे ऐसे कर रहे हो, तो राइट इंडेंट। लेफ्ट इंडेंट मतलब लेफ्ट वाला मार्जिन ज्यादा डालना, ठीक है। लेफ्ट इंडेंट मतलब लेफ्ट वाला मार्जिन ज्यादा डालना, ओके। यहां तक समझ में आ। अब है स्पेसिंग। स्पेसिंग मतलब स्पेसिंग पैरा, पैराग्राफ के अंदर कितना स्पेस आप एक पैरा और दूसरे पैरा का कितना स्पेस आप रखोगे, बहुत सिंपल है।
उसके बाद है अरेंज। अरेंज का मतलब कि आप अपने पेजेस को कैसे अरेंज करोगे, पोजीशन देना चाहते हो। फॉर एग्जांपल आपके पास आपके पेज पे इमेज लाया आपने, बॉक्स को आपने इंसर्ट किया हुआ है, तो आप कौन सी जगह पे आप उसको रखोगे पेज में, पोजीशन। रैप टेक्स्ट, आपने जो इंसर्ट किया, चाहे आपने इमेज लाया, बॉक्स लाया, कोई भी चीज लाई, स्क्वायर लाया, सर्कल लाया, कोई भी चीज आपने लाई, तो आप उसको रैप टेक्स्ट मतलब क्या आप उसको टेक्स्ट के नीचे रखोगे कि टेक्स्ट के ऊपर रखोगे, इमेज को आप ऑन टेक्स्ट रखोगे या ऑफ टेक्स्ट रखोगे, ठीक है ना, पीछे रखोगे टेक्स्ट से या टेक्स्ट के ऊपर रखोगे, ऑन टेक्स्ट रखोगे ऊपर या ऑफ टेक्स्ट मतलब पीछे। ऑफ टेक्स्ट रखोगे तो आपको टेक्स्ट दिखेगा, ऑन टेक्स्ट रखोगे तो टेक्स्ट गायब हो जाएगा, आपकी इमेज आ जाएगी सामने। फॉर एग्जाम्पल आपने टेक्स्ट लिखा हुआ है तो इतना ज्यादा इमेज आई इतना, तो आप ये वाला पोर्शन नहीं देख सकते अगर आपने ऑन टेक्स्ट रखा। सिलेक्शन पेन, क्योंकि हो सकता है आपका टेक्स्ट कुछ आपको लगता है इतना नहीं होना चाहिए, ये नहीं दिखना चाहिए, तो आप कर सकते हो, आपकी मर्जी को आप कुछ भी कर सकते हो। सिलेक्शन पेन, सिलेक्शन पेन का मतलब जब आप ये दबाते हो, जितना भी आपने इंसर्ट किया हुआ है, चाहे पिक, चाहे स्क्वायर, चाहे सर्कल, चाहे बॉक्स, चाहे इमेज, कुछ भी आपने डाला, वो आपका एक पेन में आएगा, वो आपका एक लास्ट कमांड्स में आएगा, आपका ये पूरा विंडो है तो वो आपका राइट साइड में दिखेगा, आप डायरेक्टली उस पर जा सकते हो। क्योंकि कभी-कभी इंसान बहुत ज़्यादा इंसर्ट करता है, पता नहीं होता कि कौन से जगह पे जाऊं, तो एक बार आपने सिलेक्शन पेन दबाया तो आपके सारे इंसर्टेड आइटम्स आ जाएंगे, आप जाओ डायरेक्टली उस पर, आराम से टाइम बचा सकते हो आप। रोटेट मतलब आप रोटेट कर सकते हो इस तरह, इस तरह आप पेज को, ये आपका पेज है, आप उसको रोटेट कर सकते हो ताकि पेज इस तरह दिखे, ठीक है ना। ए बी सी इस तरह है, आप उसको रोटेट कर सकते हो ऐसे ताकि ए बी सी इस तरह दिखे, ऐसे रोटेट कर सकते हो ए बी सी इस तरह, अरे बी ए बी सी इस तरह दिखे, आपको समझ में आ रहा है। उसके बाद है रेफरेंसेस टैब। देखो भाई, रेफरेंसेस टैब का मतलब है कि रेफरेंसेस देना। फॉर एग्जांपल आप कोई सामान लिख रहे हो तो आप चाहते हो मैं इसकी रेफरेंस दे दूं, यहां पे कोई बहुत आथर का नाम है, मैं इस आथर के बारे में नीचे लिखूं। आपको लग रहा है फॉर एग्जांपल मुझे, मुझे टाइटल में कुछ लिखना चाहिए, आपको लग रहा है मुझे नीचे कुछ लिखना चाहिए, आपको लग रहा है कि मुझे रेफर-, भाई रेफरेंसेस होते हैं ना, रेफरेंस बुक होती है टेक्स्ट बुक की, जो कि टेक्स्ट बुक का एडवांस्ड वर्जन होता है जो कि उसके बारे में बताता है। For example AAFAQ AAFAQ है यहाँ पे, तो आप रेफरेंसेस देना चाहते हो, आफाक के बारे में नीचे लिखना चाहते हो, ऊपर लिखना चाहते हो, डॉक्यूमेंट पूरे पेजेस के 500 किताब की पेज है, 500 किताब के बाद लिखना चाहते हो, इसी तरह मार्किंग करना चाहते हो, मतलब बहुत सारी चीजें रेफरेंसेस में आते हैं, मैं बताऊंगा आपको। सबसे पहले टेबल ऑफ कंटेंट्स, आप सबसे पहले टेबल बना सकते हो रेफरेंसेस में, क्योंकि पहले पता होना चाहिए कौन सी, कौन सा चैप्टर कौन से पेज पे है, कौन सी लाइन कहाँ पे है, कौन सा मतलब चैप्टर कौन से पेज पे है। टेबल ऑफ कंटेंट्स होते हैं ना बुक के पहले, हर एक बुक के पहले होता है ना टेबल ऑफ कंटेंट्स। अब आप ऐड कर सकते हो टेक्स्ट, मतलब आप कंटेंट नंबर 4 भी ऐड कर सकते हो, लेकिन नॉर्मली कभी-कभी ये होता है कि कंटेंट नंबर 4 नहीं दिखेगा।
आपने टेबल्स में कंटेंट वन, कंटेंट टू, कंटेंट थ्री डाला, तीन टेक्स्ट्स आपने डाले और आपने फोर्थ वाला टेक्स्ट बाद में ऐड किया, दूसरा कंटेंट आपने ऐड किया, वो कभी-कभी नहीं दिखता तो आपको अपडेट टेबल पे करना है। जो ही आप अपडेट टेबल लगाओगे तो आपके सामने वन टू थ्री फोर कंटेंट्स आ जाएंगे। ये फोर्थ वाला जो ऐड किया आपने वो भी दिख जाएगा। उसके बाद है रेफरेंसेस के अंदर फुट नोट्स। फुट नोट्स मतलब क्या, आपका एक डॉक्यूमेंट है और आप चाहते हो, डॉक्यूमेंट है लेकिन डॉक्यूमेंट का एक पेज है, पेज पेज अलग है, डॉक्यूमेंट अलग होता है। डॉक्यूमेंट के अंदर बहुत सारे पेजेस हो सकते हैं। तो आपका ये एक मतलब आपका ये एक पेज है, ठीक है। आप इस पेज के नीचे जाओगे, पेज के एंड पे लिखना चाहते हो कुछ, तो आप ये फुट नोट में लिख सकते हो। फुट नोट में आप पेज के एंड पर कुछ, कुछ भी लिख सकते हो। एंड नोट क्या होता है? एंड नोट भी फुट पे ही होता है, नीचे भी, पेज के नीचे ही, मगर लास्ट पेज पे। फॉर एग्जाम्पल एक बुक है और ये तीन पेजेस की बनी हुई है, यहां पे आपने लास्ट में कुछ लिखा, लास्ट में, बुक के लास्ट में, वो होता है एंड नोट। और आपने बुक के लास्ट में नहीं लिखा, आपने चाहे कहीं भी किसी भी पेज पे लिखा, तो उसको बोलते हैं फुट नोट। भाई फुट होता है, एंड तो होता है ना लास्ट वाला, फुट होता है जो नीचे हो, पेज के नीचे हो, एंड होता है लास्ट, डॉक्यूमेंट के लास्ट, और वो भी नीचे ही। और एंड नेट, एंड नोट खुद फुट नोट होता है, क्योंकि एंड नोट नीचे ही लिखा जाता है डॉक्यूमेंट के एंड पे। नेक्स्ट फुट नोट, आप, आप एक पेज पे एक फुट नोट लिखना चाहते हो, आप दूसरे पेज पे भी दूसरा, आप इसी तरह बहुत सारे पेजेस पे और और फुट नोट लिख सकते हो नेक्स्ट फुट नोट से। और अगर आप सारे नोट्स, चाहे फुट नोट या एंड नोट देखना चाहते हो सारे एक साथ, तो आप एंड नोट और फुट नोट एक साथ दे सक, देख सकते हो जब आप क्लिक करोगे शो नोट्स पे, जब आप सिलेक्ट करोगे शो नोट्स को। ओके, उसके बाद, उसके बाद साइटेशंस एंड बिब्लियोग्राफी। ये जो साइटेशंस और बिब्लियोग्राफी, साइटेशंस का मतलब होता है कोई भी इंफॉर्मेशन आपके पेज पे, कोई भी, फॉर एग्जांपल इंसर्ट साइटेशन, मतलब एबीसी कुछ भी लिखा है, वन टू कुछ भी लिखा है, आप उसको, उसके रिलेटेड इंफॉर्मेशन लिखना चाहते हो कुछ वहां पे, कोई भी इंफॉर्मेशन कि वो कहां से लाया, कितने कितने, मतलब उस, उस, उस जिस, जिस भी बारे में आप बात करें उसके बारे में आप ब्रैकेट में लिखना चाहते हो इन साइटेशन में। अब ये, ये जो साइटेशन है वो तो बता दिया, लेकिन आप ऐड भी कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो, एडिट भी कर सकते हो इस साइटेशन को। आप इस साइटेशन को आप ऐड भी कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो और एडिट भी। आप इस साइटेशन का स्टाइल भी, मतलब जो आपने ये कमेंट किया ना, लिखा ना एबीसी के आसपास, आप इसको स्टाइल भी चेंज कर सकते हो। इवन कि आप बिब्लियोग्राफी मतलब कि, बिब्लियोग्राफी मतलब कि अगर कुछ लिखा आपने, ये नॉर्मली ऑथर के रिलेटेड होता है। देखो ये भी साइटेशन की तरह ही होता है कि कोई डॉक्यूमेंट है और आप इस डॉक्यूमेंट के बाद ये लास्ट में कुछ लिखा है तो आप फिर ब्रैकेट के अंदर कुछ लिखना चाहते हो, ये भी साइटेशन ही है। लेकिन अगर आप ऑथर के बारे में लिखते हो तो तब उसको साइटेशन के बदले बिब्लियोग्राफी बोलते हैं।
कैप्शंस, कैप्शंस आपने, आपने देखा होगा कि कभी-कभी फिगर होती हैं, नीचे लिखा होता है फिगर वन और फिर लिखा होता है उसके बारे में फिगर क्या है, ये शॉर्ट टेक्स्ट होता है। तो उसी तरह कैप्शन होता है शॉर्ट टेक्स्ट डायग्राम्स के लिए या पिक्चर्स के लिए, और कैप्शंस के अंदर होता है इंसर्ट कैप्शन, मतलब डायग्राम या पिक्चर के नीचे नॉर्मली शॉर्ट टेक्स्ट दिखाया जाता है। इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर्स, आप, आप, आप इन कैप्शंस, मतलब बहुत सारे फिगर हैं आपके पास, फिगर है क्योंकि मैंने बोला फिगर के नीचे आप लिखोगे कुछ भी उसको बोलते हैं कैप्शन। लेकिन आप बहुत सारे टेबल ऑफ फिगर्स भी बना सकते हो, जैसे कि आपने, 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 और ये आप पहले ही डाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपकी एक बुक है हजार पेजेस की, यहाँ पे बहुत सारे आपने कैप्शंस डाले, तो उन कैप्शंस का आप पहले पेज पे टेबल भी डाल सकते हो। इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर्स भी आप कर सकते हो कैप्शंस का, जो आपने ये, आ, फिगर्स के इमेजेस के नीचे शॉर्ट टेक्स्ट रखा, शॉर्ट टाइटल दिया। और आप अगर, अगर आपने कोई नया टेबल इंसर्ट किया तो वो नहीं दिख रहा है तो आप अपडेट करो टेबल को, एक ऑप्शन होता है कैप्शंस के अंदर, तो सारे टेबल अपडेट हो जाएंगे। अब जो आपने ये टेबल बनाए, बहुत इंटरेस्टिंग बात है, और आपने ये क्यों बनाए, अंदर आपके हजार फिगर है, हजार पिक्चर्स हैं, हर एक पिक्चर का आपने पहले पेज पे टेबल डाला। ऐसा आपने करने का क्या मकसद था? ऐसा मकसद था क्रॉस रेफरेंस का, मतलब कि आपने picture one, picture two, picture three, picture four ऐसा डाला। अगर आप क्रॉस रेफरेंस में जाते हो और आपके सामने आएंगे टेबल और आप पिक्चर वन पे क्लिक करते हो तो आप डायरेक्टली उस पेज पे, चाहे वो हजार वाला पेज भी हो, आप उस पिक्चर पे आ जाओगे। क्रॉस रेफरेंस बहुत इंटरेस्टिंग है। आप पिक टेबल पे कंटेक्ट, किसी भी टेबल पे पहले पेज पे क्लिक करते हो तो वो आपको पिक पे डायरेक्टली लेगा, डायरेक्टली लेगा, डायरेक्टली आप गो कर सकते हो उस पेज के उस पिक के नीचे। इंडेक्स, आपको पता है इंडेक्सेस होते हैं ना, इंडेक्स नॉर्मली लिस्ट होता है लेकिन अल्फाबेटिकल लिस्ट होता है ये नॉर्मली इंडेक्स नॉर्मली ये अल्फाबेटिकल लिस्ट ही होता है। तो फॉर एग्जांपल आप मार्क कर सकते हो, आपके पेज पे कुछ आप मार्क आपने कर लिया, आपने मार्क कर लिया, आपने आप चाहते हो ये मार्क जो मैंने की तो इसका मैं इंडेक्स बनाऊं, एक इंडेक्स बनाऊं कि मैंने क्या-क्या मार्क किया है। तो मार्क एंट्री आप कर सकते हो, उन्हीं मार्क एंट्री का आप इंसर्ट कर सकते हो, इंडेक्स, इंडेक्स बना सकते हो। अगर आपने फिर से मार्क किया और वो नहीं दिख रहा है तो आप इंडर्ट करो, इन अपडेट करो इंडेक्स को, तो आपके सामने इंडेक्स आएगा। इंडेक्स क्या होता है? अल्फाबेटिकल लिस्ट ही होता है। फिर टेबल ऑफ अथॉरिटीज होता है। टेबल ऑफ अथॉरिटीज में ज़्यादा कुछ नहीं है। ये जो साइटेशन है, साइटेशन है, साइटेशन आपने देखा है यहाँ पे, उसको भी आप मार्क कर सकते हो और वो भी आप टेबल्स में डाल सकते हो कि क्या साइटेशंस आपने डाला, क्या इस वर्ड के बारे में इंफॉर्मेशन डाला, क्या बिब्लियोग्राफी आपने इस ऑथर के बारे में क्या इंफॉर्मेशन डाली, उसमें भी आप मार्क कर सकते हो टेबल ऑफ अथॉरिटीज में। और आप अपडेट भी कर सकते हो यहाँ पे, अगर आपने कोई नया मार्क किया साइटेशन, वो नहीं दिख रहा आपके टेबल में, आपके पहले पेज में वो नहीं दिख रहा। रेफरेंसेस का मतलब ये होता है पहले पेज में जो चीजें हैं वो वहां पे रेफरेंसेस हैं, डॉक्यूमेंट के नीचे कुछ रेफरेंस होगा, डॉक्यूमेंट के ऊपर कुछ लिखा होगा रेफरेंस, ठीक है ना, एंड नोट, की नोट, मतलब।
End note, foot note update कर सकते हो आप टेबल को, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आया। अब हम आगे चलेंगे। मेलिंग, मेलिंग टैब, अच्छा मेलिंग टैब देखो भाई, मेलिंग टैब क्या है, आप मेल कर सकते हो डायरेक्टली बहुत सारे लोगों को मेलिंग टैब के ज़रिए आप क्रिएट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आप एनवलोप्स और लेबल्स बना सकते हो। आप एनवलोप बनाओ, आपकी मर्जी किस तरह के बना, बनाना चाहते हो, आप किस तरह का लेबल उसके ऊपर डालना चाहते हो, आपकी मर्जी, आप कोई भी लेबल उसके ऊपर डाल सकते हो। क्रिएट में होता है। स्टार्ट मेल मर्ज में क्या होता है, आप स्टार्ट कर सकते हो मेल मर्ज, लेटर डालनी है, मैसेज मेल करनी है, लेबल्स मेल करने हैं, क्या करना है, जो भी मेल करना है आपको वो स्टार्ट मेल मर्ज में आप कर सकते हो। सिलेक्ट रेसिपिटेंट्स, रेसिपेंट्स, आपको किसको भेजना है, क्या वो न्यू है या वो एग्जिस्टिंग लिस्ट है, मतलब आपने ऑलरेडी उसको मेल किया हुआ है या वो नया बंदा है। एडिट कर सकते हो रेसिपिटेंट्स को, क्या बोल रहा हूँ मैं, एडिट कर सकते हो रेसिपिएंट्स को, मतलब जहां जहां आपको भेजना है आप एडिट कर सकते हो। <clears throat> एड्रेस ब्लॉक, अच्छा ये सारा स्टार्ट मेल मर्ज में था। अब राइट एंड इंसर्ट फील्ड्स में क्या है, एड्रेस ब्लॉक, आप एड्रेस ब्लॉक हो सकता है, एड्रेस क्या है उस बंदे का, ग्रीटिंग लाइन, आप भाई लेटर में ग्रीटिंग लाइन डाल सकते हो। ग्रीटिंग लाइन के लिए अलग-अलग फिगर्स, अलग-अलग डिजाइन्स आ जाएंगे। इमेज को आप, सॉरी, इंसर्ट को आप मर्ज फील्ड डालना चाहते हो। इंसर्ट मर्ज फील्ड का मतलब होता है कि ये राइट एंड इंसर्ट फील्ड के अंदर ही होता है। For example insert merge field के अंदर होता है कि आप मेल का name, address, city, pin code, contact, जहां पे भी आप मेल डालना चाहते हो उस सब का इंफॉर्मेशन आप इंसर्ट मर्ज फील्ड में ही डालते हो। रिजल्ट आप देखते हो, आप प्रीव्यू करते हो रिजल्ट, क्या मैंने जो नाम यहां पे डाला था वो आया, क्या एड्रेस डाला वो आया, क्या मैंने पिन कोड डाला वो आया, क्या कंटेक्ट डाला वो आया, वो सारी चीजें आप देख सकते हो। आप फाइंड कर सकते हो रिसिपेंट्स को, आप देख सकते हो क्या जो रिसिपेंट्स मैं मेरे को भेजने हैं उन्हीं को मुझे आप भाई प्रीव्यू कर सकते हो। भेजने से पहले आप देख सकते हो कि क्या मेरे करेक्ट है रिसिपेंट्स। आप ऑटो एरर चेक भी कर सकते हो, अगर आपको लगता है कोई प्रॉब्लम है, मैंने कुछ और डाला था लेकिन कोई एरर आ गया, तो आप ऑटो एरर चेक भी कर सकते हो, कहीं एरर तो कहीं नहीं आया या मेल में कहीं एरर तो नहीं है। आप स्पेलिंग भी देख सकते हो, यहाँ पे एरर तो नहीं है, तो बहुत सारे एरर्स आप देख सकते हो। फिनिश एंड मर्ज, लास्ट में आप फिनिश करते हो ये सारा देख के और मर्ज कर सकते हो। मर्ज का मतलब बहुत सारे मेल्स भेज सकते हो आप बहुत सारे लोगों को, आप एक ही मेल, मेल भेज सकते हो 300 बंदों को, 400 बंदों को। तो उसमें आप क्या करते हो, एक तो आप एडिट करते हो, आप एडिट कर सकते हो फिर लास्ट में, क्योंकि कुछ भी लास्ट में कुछ भी एडिट करना पड़ता है, कुछ याद आता है ना लास्ट में, प्रिंट कर सकते हो, निकाल सकते हो प्रिंट, क्योंकि आप प्रिंट, प्रिंट आउट भी निकाल सकते हो। सेंड कर सकते हो ईमेल मैसेज। रिव्यू टैब मतलब कि व्यू से पहले आप रिव्यू करना चाहते हो। देखो भाई, आप फॉर एग्जांपल प्रूफिंग, प्रूफिंग के अंदर spelling, grammar, research, word count और थिरस। अब थीसरॉस, ओके। अब प्रूफिंग के अंदर स्पेलिंग मतलब आपका स्पेलिंग एरर आप देख सकते हो प्रूफिंग के अंदर, रिव्यू टैब के अंदर, प्रूफिंग ग्रुप में।
और स्पेलिंग नॉर्मली अगर रॉन्ग हुई तो रेड कलर आता है। ग्रामर आप देख सकते हो, चेक कर सकते हो ग्रामर एरर तो नहीं, एरर होगा तो ग्रीन कलर में आपके डॉक्यूमेंट दिखेगा वहां पे। रिसर्च, अगर आपको लगता है नहीं मुझे इस वर्ड के बारे में रिसर्च करना है तो आप डायरेक्टली अपने जो भी आप लिखोगे, आप डायरेक्टली कोई फॉर एग्जांपल आपको लिखना है एबीसी, आप एबीसी के बारे में रिसर्च करना चाहते हो तो आप रिसर्च टैब में इंटरनेट पे एबीसी में जा सकते हो। आप वर्ड से इंटरनेट जा सकते हो रिसर्च में, ठीक है। इसी तरह आप वर्ड काउंट करना चाहते हो, मेरे डॉक्यूमेंट में कितने वर्ड्स हैं, कितने पेजेस हैं, कितने पैराज हैं, कितने लाइंस हैं, कितने सेंटेंसेस हैं, वो आप वर्ड काउंट में कर सकते हो। थीसारस, थीसारस का मतलब होता है कि आप सिनोनिम्स और एंटोनिम्स देख सकते हो किसी भी वर्ड का। लैंग्वेज मतलब ट्रांसलेट और लैंग्वेज, लैंग्वेज मतलब बहुत सारे लैंग्वेजेस आ सकते हैं आपके सामने, अरबिक या कोई भी लैंग्वेज जो भी है। ट्रांसलेट मतलब आप लैंग्वेज को ट्रांसलेट करना चाह कर सकते हो इस लैंग्वेज के अंदर आप, लेकिन टेक्स्ट को भी ट्रांसलेट कर सकते हो, पू मतलब एक टेक्स्ट को, चाहे सिलेक्टेड टेक्स्ट हो, इतना सिलेक्टेड टेक्स्ट हो, आप पूरे डॉक्यूमेंट को भी, पूरा डॉक्यूमेंट जितना भी डॉक्यूमेंट बड़ा हो उस सब को भी आप कर सकते हो ट्रांसलेट। लेकिन ट्रांसलेशन के लिए फैसिलिटी तभी आपको मिलेगी जब इंटरनेट आपके पास कनेक्शन हो। कमेंट आप कर सकते हो। कमेंट मतलब आपने कुछ बुक बनाया, आपने कोई लाइन लिखी, आप इस लाइन के बारे में कमेंट कर सकते हो। Bad line, good line, interesting point, not interesting point, very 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 important for beginners, कुछ भी लिख सकते हो कमेंट, जिससे ना पता चले देखने वाले को। तो कमेंट आप लाइन के बाद ही करते हो, चाहे आप वन कमेंट करो, एक लाइन के बाद आप करो, एक सेंटेंस के बाद आप करो, आपकी मर्जी। कमेंट आप करते हो वन टू थ्री, इसी तरह आप कमेंट कर सकते हो। वन कमेंट, दूसरा, तीसरा, आप कमेंट को डिलीट कर सकते हो। आप नेक्स्ट कमेंट कर सकते हो, दूसरा, तीसरा, चौथा। आप प्रीवियस कमेंट, अच्छा आप नेक्स्ट में दूसरा कमेंट देख सकते हो, आगे वाला कमेंट देख सकते हो। प्रीवियस में आप पुराना वाला कमेंट देख सकते हो। आपने दसवां वाला देखा, पुराना देखना तो नाइन्थ कमेंट आपको आएगा, नेक्स्ट देखना तो अलेवेंथ कमेंट आपको दिख जाएगा। ट्रैकिंग, ट्रैकिंग मतलब जो भी चीज़ें आपने किया उसका ट्रैक, फॉर एग्जाम्पल कमेंट किया उसका ट्रैक रखना। देखो ट्रैकिंग के अंदर ट्रैक चेंज होता है। फॉर एग्जाम्पल आपने कोई कमेंट किया और उस कमेंट को किसी ने चेंज किया, ट्रैक को चेंज किया, ट्रैक उस कमेंट को, उस ट्रैक को, उस कमेंट को चेंज किया, उस कमेंट को डिलीट किया, तो आप ट्रैक चेंज कर सकते हो। कैसे? उस कमेंट को, उस कमेंट के ऊपर फॉर्मेटेड चढ़ता है। फॉर एग्जाम्पल कमेंट हुआ इस लाइन का, ये लाइन है, इस लाइन का, चलो रुको रुको रुको, ये लाइन है, सेंटेंस है, इसका कमेंट हुआ। जब इसका कमेंट कमेंट हुआ तो आप इस ट्रैक चेंज के जरिए कमेंट चेंज कर सकते हो, लेकिन यहां पे चढ़ेगा फॉर्मेटेड, फॉर्मेटेड बोल्ड अगर आपने बोल्ड किया होगा, फॉर्मेटेड मतलब टेक्स्ट चेंज अगर आपने जो भी किया होगा, ठीक है। शो मार्कअप, आपने फॉर एग्जाम्पल मार्क किया है कहीं कहीं, आपको लगता है ये मार्क बहुत, मार्क भाई मार्किंग करना, देना मार्क आप उसको शो कर सकते हो इस ट्रैकिंग के अंदर। ओरिजिनल, अगर आप चाहते हो कि मार्कअप ये फॉर्मेटेड, ये टेक्स्ट, ये कमेंट जितना भी हमने किया डॉक्यूमेंट के ऊपर वो खत्म हो जाए, ओरिजिनल पेज आ जाए, तो आप ओरिजिनल पे आ सकते हो। चेंजेस ला सकते हो आप कैसे, कमेंट के, कमेंट के अंदर चेंजेस ला सकते हो आप, कमेंट को एक्सेप्ट कर सकते हो। जो भी ना, जो भी डॉक्यूमेंट में आप लास्ट में रिव्यू दे रहे हो, अपना कमेंट कर रहे हो, आप रिजेक्ट कर सकते हो। आप प्रीवियस कमेंट, नेक्स्ट कमेंट देख सकते हो। आप, आप, आप डॉक्यूमेंट्स को कंपेयर कर सकते हो विद कमेंट्स, विदाउट कमेंट्स। आप, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, यहां से सवाल आता है, आप प्रोटेक्ट कर सकते हो अपने डॉक्यूमेंट को, कहीं मैंने जो लिखा कहीं दूसरा इसको चेंज तो नहीं करे जिसकी वजह से मेरी इमेज ही खराब हो जाए, तो आप रेस्ट्रिक्ट कर सकते हो एडिटिंग। आप पासवर्ड डाल के रेस्ट्रिक्ट कर सकते हो एडिटिंग प्रोटेक्ट में। किसी के पास भी आपकी वो बुकलेट, आपका वो पीडीएफ पहुंच जाए, वो फर्दर एडिटिंग नहीं कर सकता। फर्दर एडिटिंग करने के लिए उसको आएगा सामने पासवर्ड, और वो पासवर्ड आपके पास होगा। व्यू टैब मतलब लास्ट में व्यू करना, देख लेना। डॉक्यूमेंट व्यूज मतलब बहुत सारे देखने के तरीके होते हैं। प्रिंट लेआउट मतलब वो लेआउट आप प्रिंट करना चाहते हो इस पेज को, तो आप देखना चाहते हो प्रिंट में कैसा आएगा, तो प्रिंट लेआउट दबाओ, आपके सामने पेज खुलेगा, वैसा ही आएगा। फुल स्क्रीन रीडिंग, आप पूरा स्क्रीन, आपके सामने अभी आधा स्क्रीन आ रहा है ना, तो आप चाहते हो फुल स्क्रीन रीड करो, वो थोड़ा सा दूर हो जाएगा, फुल स्क्रीन रीड करो तो आप कर सकते हो। वेब लेआउट, आप चाहते हो जाओ जो भी मैंने डॉक्यूमेंट बनाया कैसे ये दिखेगा वेब पे, इंटरनेट पे, तो आप दे सकते हो। व्यू टैब का मतलब कैसे दिखेगा अलग अलग फॉर्मेट्स में। आउटलाइन, आउटलाइन मतलब आप देखना चाहते हो कौन सा आउटलाइन ठीक रहेगा, क्या, क्या जो मैंने डॉक्यूमेंट बनाया उसका आउटलाइन ये ठीक रहेगा, पहले यहाँ पे होना चाहिए, बीच में होना चाहिए वो डॉक्यूमेंट लिखा हुआ, लास्ट में होना चाहिए वो डॉक्यूमेंट लिखा हुआ, आपकी मर्जी, आप देख सकते हो। ड्राफ्ट मतलब नॉर्मल पेज। अच्छा, ये तो आउटलाइन में आपने पेज को थोड़ा सा चेंज किया, थोड़ा सा इधर लाया आपने, आपने बीच में अपना टेक्स्ट लाया, आपने राइट में अपना टेक्स्ट लाया, लेकिन जो ओरिजिनल टेक्स्ट बनता है जिस पे आपने काम किया वो नॉर्मल पेज ड्राफ्ट पे ही आएगा। रूलर, अच्छा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। व्यू टैब के अंदर रूलर होता है, रूलर मैंने आपको बोला हुआ है, हॉरिजॉन्टल रूलर, वर्टिकल रूलर और हॉरिजॉन्टल रूलर, जो कि मार्जिन आपको डिसाइड करता है। ये मैंने बहुत अच्छी तरह लेक्चर नंबर सेकंड में बताया हुआ है, जिससे आपको मार्जिन डिसाइड होता है क्या मार्जिन होना चाहिए। ग्रिड लाइंस, आप एक पेज के अंदर ग्रिड लाइंस भी डाल सकते हो। नेविगेशन पेज, आप चाहते हो कि पेज जो है एक पेज के इधर छोटे छोटे पेजेस हो जो कि नेविगेशन वाले हो, ताकि पता चले पूरी बुकलेट के बारे में पता चले, क्योंकि एक पेज आप देख रहे हो लेकिन यहां पे आप पांच दस पंद्रह पेजेस के बारे में एक साथ देख, देख सकते हो, उसी को बोलते हैं नेविगेशन पेन। आप ये भी बना सकते हो, होता है ना, आपने बहुत सारे पेजेस देखे हैं, होता है ऐसे ऐसे जिसमें लिखा होता है छोटा छोटा। जूम इन जूम आउट आप कर सकते हो और देख सकते हो आपका डॉक्यूमेंट कैसा है। हंड्रेड परसेंट पे आप देख सकते हो कैसा है, वन पेज देख सकते हो कैसा है, दो पेज एट अ टाइम आप देख सकते हो कैसा है, पेज विड्थ आप देख सकते हो कितना है कितना नहीं, आप मेजरमेंट ले सकते हो बराबर।
न्यू विंडो, अच्छा ये बहुत इंटरेस्टिंग है। न्यू विंडो, अब आप एक के काम कर रहे हो, आप व्यू, व्यू आपके सामने है एक विंडो, लेकिन आप चाहते हो दूसरा विंडो भी खुले, तो आप न्यू विंडो पे क्लिक करो। आप दूसरा विंडो मतलब दूसरा एमएस वर्ड खुले भाई, दूसरा विंडो आपके सामने आए, लेकिन आप दोनों को तो एट अ टाइम नहीं देख सकते ना। आप अगर देखना चाहते हो सबको तो आप अरेंज ऑल दोगे, तो आपके सामने, आपके सामने, आपके सामने एक ऐसा आएगा, दूसरा ऐसा आएगा। न्यू विंडो में तो खुलेगा लेकिन वो दिखेगा नहीं, अरेंज ऑल में वो नीचे आएगा, दिखेगा, ये है। और अगर आप चाहते हो कि एक ही विंडो है मेरे सामने और मैं उसी विंडो को स्प्लिट करूं ताकि जो चीजें यहां पे है वो चीजें वहां, वहां भी आए, तो आप स्प्लिट भी कर सकते हो। आपके सामने दो विंडोज आएंगे। आप व्यू कर सकते हो साइड बाय साइड विंडोज को, ऐसे आप चाहते हो कि विंडो यहां पे भी आए, यहां पे भी आए, side by side, side by side view आप कर सकते हो। आप स्विच कर सकते हो विंडो, क्योंकि आपके सामने एक विंडो है, आप काम करते हो। अगर आप स्विच दबाओगे तो आपके सामने आएगा विंडो वन पे जाना है, विंडो टू पे जाना है, विंडो थ्री पे, कहाँ पे स्विच करना है, कहाँ पे आपको जाना है, कौन सी विंडो पे, क्या आपको पांचवी विंडो पे जाना है, कहाँ पे जाना है। रिकॉर्ड मैक्रोस, मैक्रोस ये जो है उसके अंदर क्या है, रिकॉर्ड मैक्रोस, मतलब ये कोई रिकॉर्डिंग विकॉर्डिंग नहीं है। आ, अच्छा अच्छा, एम से माइक्रोफोन होता है ना, माइक्रोफोन से आप रिकॉर्ड करते हो ना, तो आप यहां पे रिकॉर्ड करते हो, लेकिन ऑडियो नहीं, टेक्स्ट रिकॉर्ड करते हो। टेक्स्ट मैंने लिखा है। रिकॉर्ड मैक्रोज में आप टेक्स्ट को रिकॉर्ड कर सकते हो। टेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। टेक्स्ट को रिकॉर्ड कैसे करें? आपने एबीसी का डॉक्यूमेंट रखा, आपने वो डिलीट किया, लेकिन आप चाहते हो ये रिकॉर्डेड रहे, ये सेव रहे, ये, ये सेव्ड रहे, तो आप रिकॉर्ड कर सकते हो मैक्रोस को। नॉर्मली ये ज़्यादातर टेक्स्ट के ही लिया, के लिए ही किया, इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि एम एस वर्ड टेक्स्ट के ऊपर ही काम करता है ज़्यादातर। व्यू मैक्रोस, आप मैक्रोस को व्यू भी कर सकते हो कि मैंने जो रिकॉर्ड किया था एबीसी, ज़रा देखूं वो क्या है। पॉज कर सकते हो रिकॉर्डिंग, आपने पॉज किया, फिर जो आप अपने पेज के ऊपर लिखोगे वो रिकॉर्ड नहीं हो जाएगा। आप जो भी पेज के ऊपर लिखोगे, अगर आपने रिकॉर्ड मैक्रोस लिखा तो वो रिकॉर्ड हो जाएगा, रिकॉर्ड रहता रहेगा। फिर जब आप यहां पे जाओगे, जितना भी आपने पेज के ऊपर लिखा होगा वो रिकॉर्डेड हो जाएगा और आप उसको आगे इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है, तो ये सारा था इसके बारे में। अब नेक्स्ट लेक्चर में एम एस वर्ड खत्म होगा, जिसमें, अ, शॉर्टकट कीज होंगी। Okay, bye.